हेलो गाइज, आज मैं आपके लिए टॉपिक जो लेकर के आया हूँ उस टॉपिक का नाम है Fluid Coupling। और भी हमारे चैनल पे हर तरह के कपलिंग, जितनी भी मैकेनिकल कपलिंग है और टाइप ऑफ कपलिंग है, उसकी वीडियो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ। तो आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट एक कपलिंग जिसका नाम है Fluid Coupling, उसके प्रिंसिपल के बारे में आपको बताऊंगा और उसके एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, वो वर्क कैसे करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। Fluid Coupling कहते किसे हैं? Fluid Coupling जो है वो एक हाइड्रोडायनेमिक डिवाइस है। इसको हम, अ, hydraulic coupling भी कहते हैं। इसके अंदर क्या होता है कि हम पावर जो है ट्रांसमिट करते हैं one shaft to another shaft, जहां पे हमको rotational power, अ, को, अ, ट्रांसमिट करना होता है वहां पे हम इस Fluid Coupling का यूज करते हैं। इसको Automotive Transmission System भी कहते हैं, जिसका यूज हम इंडस्ट्रियल और मरीन के अंदर पावर ट्रांसमिट करने के लिए करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जहां पे हमारा हेवी ड्राइव लगा होता है, जहां पे हमें हेवी ट्रांसमिशन पावर करना होता है, वहां पे इस Fluid Coupling का हम यूज करते हैं। आप देख सकते हैं, और ये मैं आपको इस वीडियो में आपको ये मैं दिखाऊंगा कि इसे हम यूज क्यों करते हैं और इसकी जरूरत हमें हैवी इक्विपमेंट के पास क्यों पड़ती है। तो चूंकि Fluid Coupling जो होता है वो बाय the fluid, इसके अंदर दो इंपेलर लगे रहते हैं, इसलिए मैं उसका पर्पस आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। पहले मैं ये बताऊं कि इसका यूज क्यों करते हैं। चूंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट कपलिंग ये हमारे पावर ट्रांसमिशन के लिए इसलिए है क्योंकि इसका जो होता है स्टार्टअप बहुत ही सॉफ्ट स्टार्टअप होता है, इसको हम इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। ये शॉक और लोड को प्रोटेक्ट करता है, अपने इक्विपमेंट को ये हमें बचाता है, और इसकी स्पीड जो होता है वो वेरिएबल स्पीड होता है और बहुत ही इजी torque को हम कंट्रोल कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे स्टूडियो में कि इस मोटर से इनपुट shaft के साथ इसे कनेक्ट करते हैं और आउटपुट shaft गियर बॉक्स को देते हैं। क्योंकि हमारा प-, मोटर का जो ट्रांसमिशन होता है, पा-, जो पावर ट्रांसमिशन, वो काफी, काफी ज्यादा हाई torque का होता है और गियर बॉक्स का जो होता है वो लो torque का होता है। तो इसलिए यहाँ पर हैवी इक्विपमेंट में हम पावर को इजीली सॉफ्ट वे में और इजीली वेरिएबल स्पीड को मेंटेन कर सकते हैं। इस वजह से हम Fluid Coupling का यूज करते हैं। और मैं आपको आगे बताऊं कि इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है। तो इसके अंदर जो होता है वो डिफरेंट डायमीटर में हम यूज कर सकते हैं इसे, जैसे कि मोटर का डायमीटर जो होता है shaft का वो अलग होगा, गियर बॉक्स का डायमीटर अलग होगा, फिर भी ये कपलिंग हमारा इजीली वहां पे माउंट हो सकता है। इसके अंदर क्या होता है, ड्राइव साइड के अंदर और ड्रिवन साइड के अंदर जो होता है बहुत ही अच्छे आसानी से सॉफ्ट वे में पावर को ट्रांसमिट करता है और ये जो होता है हीट को ट्रांसफर नहीं होने देता है और हमारे मोटर को और ड्रिवन साइड को बहुत ही इजीली सेव करता है। तो बेसिकली इसके अंदर क्या होता है कि दो हमारे इंपेलर लगे रहते हैं जो व्हील टाइप के दिखते हैं, दोनों के ब्लेड एक दूसरे का फेस जो होता है वो एक दूसरे के सामने होता है, लेकिन इसके अंदर कोई भी फिजिकल कांटेक्ट नहीं होता है। एक व्हील जो होता है जिसे हम इंपेलर कहते हैं, दूसरा व्हील जो होता है जिसे हम टरबाइन कहते हैं। इंपेलर व्हील जो होता है वो पावर सोर्स से लगा होता है और टरबाइन जो होता है वो रिसीवर होता है, जो कि हमारे ड्रिवन को पावर ट्रांसमिट करता है। इसके अंदर फ्लूइड का यूज करते हैं। जब हम इसके अंदर पावर देते हैं तो सबसे पहले इंपेलर मूव होता है, जैसा कि आप मेरे वीडियो में देख सकते हैं। उसके बाद वो हमारे फ्लूइड को मूवमेंट में लाता है। देन उसके सेकंड पार्ट को, जैसा हमारे वीडियो में आप देख सकते हैं कि इंपेलर का स्पीड जो है वो काफी ज्यादा है, लेकिन जब फ्लूइड मूव हुआ उसके बाद बहुत ही स्लो स्पीड में ड्रिवन पार्ट जो होता है वो मूव करके पावर को ट्रांसमिट करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसका सॉफ्ट सॉफ्ट स्टार्टअप होता है, लो टॉर्क से ये पावर इनिशिएट करके फाइनल जो रिक्वायरमेंट होता है उतना पावर ट्रांसमिट करता है। अब इसकी कंपोनेंट के बारे में मैं आपको बताऊं तो इसके अंदर एक हाउसिंग होता है, जिस हाउसिंग के अंदर इसमें दो टरबाइन, जिसको एक इंपेलर और एक टरबाइन हम कहते हैं, जो कि hydraulic fluid के थ्रू हमारे टरबाइन से कनेक्ट करता है इनपुट और आउटपुट शाफ्ट को। हमारे इस वीडियो में आप देख सकते हैं इनपुट शाफ्ट, जिसको हम कहते हैं कि हम मोटर से कनेक्ट करते हैं, आउटपुट शाफ्ट जिसको हम ड्रिवन गियर बॉक्स के थ्रू गियर बॉक्स के थ्रू हम पावर ट्रांसमिट करेंगे। इसके अंदर टरबाइन व्हील लगे होते हैं, इसके अंदर एक पंप व्हील भी होता है, जो पंप व्हील जिसे है जिसे इंपेलर भी कहते हैं, और इसके थ्रू यहाँ पर हमारा फ्लूइड को ये ट्रांसमिट करते हुए रोटेशन प्रोवाइड करता है। देखिए यहाँ पे मैंने एक और इसमें इमेज लगाया है, इनपुट शाफ्ट होता है, ये केसिंग का फेज है, ये आउटपुट शाफ्ट है, ये पंप इंपेलर है और ये टरबाइन रनर है। तो ये था दोस्तों छोटा सा लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट एक कपलिंग, Fluid Coupling, जिसका यूज बहुत ही ह्यूज है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमारे बहुत ही एक्सपेंसिव मोटर को, एक्सपेंसिव इक्विपमेंट को ये सेव करता है, जिसको हम Fluid Coupling कहते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, मैं हूं अशफाक और आप हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें और शेयर करें। Thank you.